Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग आज पर्यावरणीय अध्ययन का दसवां प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, जो आपकी उत्तर प्रदेश टीईटी परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। इसके पहले का सभी पार्ट आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के सॉल्व कर सकते हैं। आपके सिलेबस के अनुसार तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को हर प्रैक्टिस सेट में रखा गया है, तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, चौ चौराबाड़ी ग्लेशियर स्थित है। तो चौराबाड़ी ग्लेशियर कहाँ पे स्थित है? तो ये उत्तराखंड में जो केदारनाथ मंदिर है उसके उत्तर में यहाँ पे स्थित है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सुपरनोवा है। तो सुपरनोवा क्या है? तो ये एक मृत मृत प्राय तारा है। ठीक है, यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सुपरनोवा विस्फोट के पश्चात जो है तारा मृत्यु की दशा को प्राप्त होता है। अतः हम कह सकते हैं कि सुपरनोवा एक मृत प्राय तारे की विस्फोट अवस्था है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, माउंट टिटलिस स्थित है। तो माउंट टिटलिस कहाँ पे स्थित है? तो ये स्विट्जरलैंड में स्थित है। यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। माउंट टिटलिस स्विट्जरलैंड में अवस्थित है। यह ज्वालामुखी के लावा के शीतलन से निर्मित पर्वत है और आपका सी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। और जर्मनी में एक पूछता है बार बार, जर्मनी में ब्लैक फॉरेस्ट, ठीक है, तो ब्लैक फॉरेस्ट कहाँ पे है? तो ये जर्मनी में है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। और संयुक्त राज्य अमेरिका में जो है रॉकी पर्वत श्रृंखला स्थित है। तो ये तीनों महत्वपूर्ण है, तीनों बारी बारी से पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे माउंट टिटलिस के बारे में पूछा है तो सी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यहाँ से तीन चार क्वेश्चन आपके संविधान से भी रखे गए हैं, क्योंकि सिलेबस में यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं पिछले पेपर के अनुसार, तो इसको भी आप लोग याद रखिए, याद करते चलिएगा। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का विचार किस संविधान से लिया गया है? तो आप लोग जानते होंगे रूस के, यानी पूर्व सोवियत संघ से। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और मौलिक कर्तव्य इक्यावन के क में है, भाग चार के क में, ठीक है। बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में इसको जोड़ा गया है। तो ये सभी पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान निम्न में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? तो आप लोग जानते होंगे एकल नागरिकता भारत प्रदान करता है। भारतीय संविधान जो है एकल नागरिकता प्रदान करता है। भारत के प्रत्येक नागरिक की केवल एक नागरिकता है, अर्थात वह केवल भारत का नागरिक है। और अगर अमेरिका में जो है क्या है, तो अमेरिका में जो है ये दोहरी नागरिकता है। तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पे भी ऑप्शन सही हो जाएगा। और नागरिकता का किस अनुच्छेद में वर्णन किया गया है? तो पाँच से ग्यारह तक जो है नागरिकता के बारे में वर्णन किया गया है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पे भी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? तो उपराष्ट्रपति की नियुक्ति वो नहीं करता है, ठीक है। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है अनुच्छेद छाछठ के अनुसार, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति नियुक्त नहीं करता है बल्कि इसका निर्वाचन होता है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर किसे नियुक्त किया गया है? तो ये प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर जो उपराज्यपाल नियुक्त किया गया है वो राधा कृष्ण माथुर हैं, ठीक है। ये पूर्व मुख्य सूचना आयुक्त थे और इन्हीं को जो है वहाँ के राज्यपाल नियुक्त किया गया है, तो उपराज्यपाल नियुक्त किया गया है यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है? राजनीतिक दलों को मान्यता कौन प्रदान करता है? तो ये भारत का निर्वाचन आयोग, ठीक है। भारत का निर्वाचन आयोग जो है भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत जो है निर्वाचन का अधीक्षण, निदेशन और नियंत्रण निर्वाचन आयोग में निहित किया गया है। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक समिति भारत में पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित नहीं है? तो ये दिनेश गोस्वामी समिति, ठीक है, दिनेश गोस्वामी समिति ये पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित नहीं है। यह समिति जो है चुनाव सुधारों से संबंधित है, ठीक है। ये जो है दिनेश गोस्वामी ये चुनाव सुधारों से संबंधित है और ये तीनों जो है ये पंचायती राज से संबंधित है। तो दोनों पॉइंट को आप लोग अच्छी तरीके से याद रखिएगा। यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निकट निकट दृष्टि दोष को ठीक किया जाता है किसके द्वारा? तो अवतल लेंस लगा करके, ठीक है। निकट दृष्टि दोष के पीड़ित व्यक्ति जो है निकट की वस्तु को स्पष्ट देख लेता है, लेकिन निश्चित दूर से अधिक दूरी वाले वस्तु को वो नहीं देख पाता है। ऐसा इस दोष का निवारण करने के लिए जो है व्यक्ति के चश्मे में अवतल लेंस का अगर प्रयोग किया जाए तो वो दूर की वस्तु भी देख सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दूध का दही में परिवर्तन किसके द्वारा होता है? तो ये बैक्टीरिया के द्वारा होता है, ठीक है। दूध में कैसीन नामक प्रोटीन उपस्थित होता है और इस प्रोटीन के कारण दूध सफ़ेद का, दूध का रंग जो है सफ़ेद होता है और दही का निर्माण लैक्टिक अम्ल के बैक्टीरिया तथा कैसीन के बीच रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शीत भंडारों में फलों तथा साग सब्जियों का अपघटन धीमी हो जाता है, ठीक है। शीत भंडारों में फलों तथा साग सब्जियों का अपघटन क्रिया धीमी हो जाती है, अतः इसका उपयोग कई दिनों तक किया जा सकता है। तो यहाँ पे टी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, थायराइड ग्रंथि की खराबी किसकी कमी के कारण होता है? तो ये आयोडीन की कमी के कारण, ठीक है। आयोडीन की अगर कमी है तो थायराइड ग्रंथि बढ़ जाती है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, मलेरिया के रोगियों के उपचार के लिए प्रयुक्त कुनैन दवा निम्नलिखित में से किस पौधे की छाल से प्राप्त होता है? तो कुनैन की जो दवा बनती है वो सिनकोना नामक पौधे की छाल से बनाई जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे सही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नगरीकरण और औद्योगिकरण हानिकारक हैं किसके लिए? तो ये सभी के लिए हानिकारक हैं। संतुलित विकास के लिए भी, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के लिए भी, जैव विविधता के संरक्षण के लिए भी हानिकारक है नगरीकरण और औद्योगिकरण। ठीक है, आप लोग समझ सकते हैं नगरीकरण जो औद्योगिकरण बढ़ावा होगा तो पेड़ पौधों को काटा जाएगा, जिससे पर्यावरण पर होगा, जैव विविधता में खतरा होगा, संतुलित विकास नहीं हो पाएगा, बारिश नहीं होगी समय से। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तो पारिस्थितिकी तंत्र में तत्वों के चक्रण को जो है भू रासायनिक चक्र कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता के नाश का कारण है। तो जैव विविधता के नाश का कारण ये तीनों हो सकते हैं, जीवों के प्राकृतिक आवास की कमी, पर्यावरणीय प्रदूषण, वनों का नाश। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जैव विविधता दिवस जो है ये 22 मई को मनाया जाता है। यहाँ पे आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नागालैंड के पर्वत क्रम से बंजर होते जा रहे हैं, उसका प्रमुख कारण क्या है? तो इसका प्रमुख कारण है झूम खेती। झूम खेती क्या होता है, एक बार वहाँ पे बुआई कटाई करने के बाद वो स्थान छोड़ दिया जाता है, अगली बार जो है जंगलों को काट करके फिर वहाँ खेती की जाती है, फिर छोड़ दिया जाता है, इस तरह से क्रिया की जाती है, तो वो झूम खेती कहलाती है। उसी कारण जो है ये जो नागालैंड का पर्वत है बंजर होता चला जा रहा है। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतवर्ष का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारतवर्ष का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जो है वो जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। इसकी स्थापना जो है 1936 में किया गया था। ये उत्तराखंड में है और इसका पहले नाम था हैली नेशनल पार्क। ठीक है, हैली नेशनल पार्क था इसका नाम था और वर्तमान में इसको जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है, जो ये उत्तराखंड में स्थित है। तो यहाँ पे आपका भी ऑप्शन सही हो जाएगा, ये भारतवर्ष का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, जंगली गधों का अभ्यारण्य कहाँ पे है? तो जंगली गधे पाए जाते हैं ये गुजरात राज्य के कच्छ की खाड़ी में। ठीक है, तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जीवाश्म ईंधन है? तो जीवाश्म ईंधन कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस ये तीनों होता है। यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। पौधे के वे उत्पाद जो हजारों वर्षों से पृथ्वी के नीचे दबे पड़े थे, या कहें पौधे के वे जीवाश्म जिनका उपयोग हम ईंधन के रूप में करते हैं, वो जीवाश्म ईंधन कहलाते हैं। जैसे कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, प्राकृतिक गैस हो गया, ये सभी जो है जीवाश्म ईंधन के रूप में जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि प्रदूषण को मापने हेतु निम्नलिखित में से किस इकाई का प्रयोग किया जाता है? ध्वनि प्रदूषण को नापने के लिए क्या उपयोग किया जाता है? तो डेसिबल का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्राकृतिक पदार्थ में लौह विद्यमान होता है? तो मायोग्लोबिन में, ठीक है, मायोग्लोबिन लगभग सभी स्तनधारियों, सामान्यतः कशेरुकी प्राणियों के पेशीय ऊतकों में पाए जाने वाला एक प्रोटीन है और लौह इसका आवश्यक घटक माना जाता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ पादप से प्राप्त किया जाता है? पादप से प्राप्त किया जाता है तो ये हींग है, ठीक है, हींग को जो है पादप से प्राप्त किया जाता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पादप कोशिका भित्ति मुख्यतः किससे बनी होती है? तो ये सेलुलोज से बनी होती है, ठीक है, यहाँ पे ए ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दिसंबर 2020 में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा कोविड नाइन्टीन वैक्सीन डिलीवरी की रियल टाइम निगरानी रखने हेतु विकसित किए गए मोबाइल ऐप का क्या नाम है? तो वो उस ऐप का नाम है कोविन, ठीक है, यहाँ पे आपका सी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 9 फरवरी 2021 को भारत ने किस देश में लाल लालंदर यानी सहतूत जिसको हम कहते हैं बांध के निर्माण के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया? तो ये अफगानिस्तान के साथ, ठीक है, 9 फरवरी 2021 को भारत ने अफगानिस्तान में लालंदर बांध के निर्माण के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। तो यहाँ पे ठीक है ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा क्रिकेटर मुगल मेडल पाने वाला विश्व का पहला क्रिकेटर बना? मुगल मेडल, मुलक मेडल किसने पाया है? तो ये पाया है अजिंक्य रहाणे, ठीक है, अजिंक्य रहाणे को जो है मुगल मेडल से सम्मानित किया गया है और ये विश्व का पहला क्रिकेटर बना है। तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के अध्यक्ष हैं, तो ये हैं प्रदीप कुमार जोशी। यहाँ पे आपका सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगस्त 2020 में प्रदीप कुमार जोशी को संघ लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया गया है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।